पाकुड़ के पूर्व एसपी अमरजीत बलिहार समेत छह पुलिसकर्मियों की हत्या मामले में प्रवीर सनातन बास्की उर्फ ताला, दाऊद, जोसेफ और 25 अज्ञात के खिलाफ काठीकुंड थाने में मामला दर्ज किया गया था। इस केस में सात अभियुक्तों पर ट्रायल चला, जिसमें प्रवीर, वकील हेब्रम, मानवेल मुर्मू, सत्तन बेसरा, सनातन बास्की उर्फ ताला शामिल थे। इस केस में गिरफ्तार पाँच अभियुक्तों वकील हेम्ब्रम, लोबिन मुर्मू, सत्तन बेसरा और मानवेल मुर्मू को अदालत ने संदेह का लाभ देते हुए 6 सितंबर को बरी कर दिया था। हत्याकांड में कुल बत्तीस गवाहों के बयान दर्ज किए गए थे। पहले सजा के बिंदु पर बहस हुई, जिसमें बचाव पक्ष के अधिवक्ता राजा खान और के एन गोस्वामी ने कम सजा की अपील की, जबकि अभियोजन की ओर से एपीपी सुरेंद्र प्रसाद सिन्हा ने इसे rarest of the rare case बताते हुए कुछ केसों का हवाला देते हुए फांसी की सजा देने को न्यायोचित बताया।
दोनों हमारे डिफेंस लॉयर के सुना गया और अभियोजन पक्ष को सुना गया और सुनने के बाद कोर्ट इस नतीजे पर आई कि दो, दोनों मुदाले को ये दोषी करार देते हुए सजा जो है सजा मौत की सजा दी गई।
आगे निश्चित रूप से हम लोग जाएंगे, जो है हाईकोर्ट जाएंगे, अपील करना है, अपील में जो है फंडामेंटल राइट्स है, वो वहाँ उनका लीगल राइट्स है, वो जाएंगे लीगल जो हम लोग हाईकोर्ट जाएंगे और वहाँ बात करेंगे, वहाँ अपील फाइल करेंगे और उम्मीद है कि जो है न्याय प्रणाली पर पूरा भरोसा है हमारे क्लाइंट को भी कि न्याय मिलेगा। अभी न्याय का दरवाजा बंद नहीं हुआ है।
फैसले के बाद नक्सली प्रवीर और सनातन बास्की के परिजनों में मायूसी छाई हुई थी। उनके परिवार वालों का कहना है कि वो इस फैसले के खिलाफ अपील करेंगे।
आगे फैसला क्या करेंगे, आगे वही फैसला है, अब हाईकोर्ट जाएंगे। यहाँ तो मेरा उम्मीद था, लेकिन उम्मीद तो यहाँ टूट गया, अब तो हमको हाईकोर्ट जाना है। इसके अलावा और क्या कहेंगे।
क्या उम्मीद थी?
उम्मीद थी मतलब उसका निर्दोष साबित जैसे हो, लेकिन निर्दोष तो नहीं, दोषी साबित कर दिया यहाँ, और क्या कहेंगे।
ये मामला 2 जुलाई 2013 का है, जब दुमका में डीआईजी प्रिया दुबे के साथ बैठक करने के बाद एसपी अमरजीत बलिहार और उनके बॉडीगार्ड दो वाहनों से पाकुड़ लौट रहे थे। इस बीच काठीकुंड के अमतल्ला के पास घात लगाए नक्सलियों ने उनके वाहन पर ए के सैंतालीस से फायरिंग शुरू कर दी। इसमें एसपी अमरजीत बलिहार समेत पांच पुलिसकर्मियों की मौत हो गई थी। पुलिसकर्मियों की हत्या करने के बाद नक्सलियों ने उनके हथियार दो ए के सैंतालीस, चार इंसास राइफल, दो पिस्टल और छह सौ सैंतालीस गोलियां ले गए थे। Bureau report, APN.